सीखा है वो शेयर करूंगा, तो मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा है। और ये भी सौभाग्य की बात है कि डॉक्टर कोठारी जो बहुत महान विभूति थे, जिनका बहुत विज्ञान के लिए, शिक्षा के लिए बहुत योगदान हमारे देश के लिए रहा, उनकी मेमोरी में ये कार्यक्रम चल रहा है, तो उसके लिए भी मैं अपने आप को बहुत भाग्यशाली समझता हूँ कि मैं उसमें आज शामिल हो रहा हूँ। और वैसे तो ये है कि भारत में विज्ञान की परंपरा बहुत पुरानी है और उस पुरानी परंपरा को का थोड़ा बहुत तो मैं जानता हूँ, बट बहुत विस्तृत रूप से मैं नहीं जानता। बट एक बात मैं जो जिसको ये कह सकता हूँ कि सबसे पहले शायद भारत में ये सूर्य और चंद्रमा का जो मूवमेंट है, आकाश में कैसे ये चलते हैं या आभासी चलते हुए प्रतीत होते हैं, दोनों ही बातें हैं, तो उनका सबसे पहले अध्ययन हमारे देश में ही हुआ और उसी से ये जो एस्ट्रोलॉजी का जो तंत्र है डेवलप हुआ, वो बहुत बड़ा तंत्र है। हालांकि उसका और विज्ञान से अभी काफी दूरी हो गई, बट प्रारंभ में ये कह सकते हैं कि एस्ट्रोलॉजी ही ने एस्ट्रोनॉमी को जन्म दिया और उसमें बहुत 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 लोगों का बहुत योगदान है, जैसे आर्यभट्ट है, ब्राह्मण है, और उनके विषय में यदि कोई बोलना शुरू करे, हालांकि मुझे तो ज्ञान थोड़ा लिमिटेड है, तो उन पर ही 1, 2, 3 लेक्चर्स की सीरीज दी जा सकती है, तो मैं उसमें तो नहीं जाऊंगा। पर मैं जो मॉडर्न एरा है विज्ञान का भारत में, उसमें भी सोलर फिजिक्स करने का, सन के अध्ययन करने का काफी दिनों से प्रयास हो रहा है। और उसमें सबसे पहले तो एक ये मुंबई के पास में कल्याण करके जगह है, वहां पे एक बड़ा रेडियो टेलीस्कोप का सिस्टम बना था, अभी नहीं है वो, जिससे सन से आने वाले रेडियो एमिशन को नापा जाता।
अफगानिस्तान पाकिस्तान ऑलमोस्ट इक्वल.
और माइक अपना बंद कर लो भाई, आप अपना माइक बंद रखो सब, है ना। तो दूसरा ये एक उटाकमंड है, ऊटी है, जिसको जो बहुत अच्छी टूरिस्ट जगह है, वहां पे एक आधे किलोमीटर लंबा रेडियो टेलीस्कोप है जो इस प्रकार से एक स्लोप पे बनाया गया है कि जिससे जब अर्थ रोटेट होती है तो उसकी रोटेशन एक्सिस के पैरेलल ये चलता है। तो इस टेलीस्कोप को दो एक्सिस पे मूव करना नहीं पड़ता, कि किसी भी ऑब्जेक्ट पे भी हम एक बार पॉइंट आउट कर दें तो अर्थ के मोशन से उसका वो निकलता नहीं और उसको ट्रैक करता जाता है। एक ही एक्सिस को ट्रैक करने से ट्रैक हो जाता है। इसके द्वारा भी सन से आने वाले रेडियो एमिशन का बहुत अध्ययन हुआ। और फिर उसके बाद हमारी संस्था, जिसमें मैंने करीब 45 साल काम किया, फिजिकल रिसर्च लेबोरेटरी, इसमें भी 70s में एक इंटरप्लेनेटरी सिंटिलेशन नाम से एक प्रोजेक्ट था बहुत बड़ा, जिसमें एक टेलीस्कोप अहमदाबाद में था, एक सूरत में था और एक राजकोट में था। 3 स्टेशन का ये, और इनमें सूरत और राजकोट में तो करीब 5000 स्क्वायर मीटर में था, जो अहमदाबाद वाला था वो सबसे बड़ा था, उसमें 10,000 स्क्वायर मीटर का एक रेडियो टेलीस्कोप था, जिसके द्वारा हम सन की डायरेक्टली वेव्स नहीं स्टडी करते थे, रेडियो वेव तो स्टडी करते गैलेक्सीज की, और वो गैलेक्सीज के जो सिग्नल आते थे और वो सोलर विंड जो सन से निकलती है उससे वो उस तरह से प्रभावित होते हैं जैसे कि हम रात में तारे देखते हैं तो ट्विंकल करते हैं, उनका जो ट्विंकलिंग है वो तारों का ट्विंकलिंग नहीं है, हमारे एटमॉस्फेयर के कारण वो होता है। तो उसी प्रकार से रेडियो गैलेक्सी का जो हम रेडियो के कारण इंटेंसिटी में फ्लक्चुएशन आता था, और उस इंटेंसिटी फ्लक्चुएशन से ये 3 स्टेशन होने के कारण हम उसमें उसका किस प्रकार से सोलर विंड मूव करती है, किस गति से करती है और उसका टाइम के साथ हो, ऐसा अध्ययन करते थे। तो ये ऐसे बहुत सारे हुए, और कई सोलर ऑब्जर्वेटरी भी हैं जो ऑप्टिकल सन का अध्ययन करती हैं, जिनमें एक सबसे पुरानी नैनीताल में है, आज भी है वो, अभी उसका पहले वो यूपी स्टेट ऑब्जर्वेटरी के नाम से जानी जाती थी, अभी एरीज हो गई। और उसी तरह का उसी समय का इनफैक्ट वो मोर देन 100 years old observatories है ये, जो कोडाईकनाल में दक्षिण भारत में है। और एक हमारी फिजिकल, मैं अब ये मेरी स्लाइड पहले शेयर कर लेता हूँ।
हाँ
हाँ, ये स्लाइड मैं शेयर करता हूँ आपके साथ में, तो इसको भी मैं दिखा देता हूँ। हाँ, इसको मैं स्क्रीन करता हूँ, आप स्लाइड देख पा रहे होंगे शायद, है ना,
हाँ साहब, बिल्कुल।
और मैं ये भी दे रहा हूँ, ठीक है। तो ये तो खैर टाइटल था मेरा टॉक का, वो तो पोखरना जी ने बता ही दिया था। उसके पहले कि मैं रेगुलर प्रेजेंटेशन शुरू करूं, मैं ये भी बता दूं कि ये जो संस्था है स्पेस एजुकेशन रिसर्च फाउंडेशन, जिसके लिए मैं आजकल कुछ काम करता हूँ, इसकी ये 2 ईमेल एड्रेस दिए हैं नीचे, और इस संस्था का काम स्पेस साइंस और एस्ट्रोनॉमी को पॉपुलराइज करने का है। आज के लेक्चर पे या स्पेस साइंस और एस्ट्रोनॉमी से रिलेटेड कोई भी आप लोगों के मन में जिज्ञासा या किसी के भी मन में जिज्ञासा हो तो कोई से लिखेंगे, यदि मैं उसका उत्तर दूंगा, और यदि मैं नहीं जानता हूं, क्योंकि इसके साथ में स्पेस साइंटिस्ट और एस्ट्रोनॉमी के बहुत सारे मेरे साथी इससे एसोसिएटेड अच्छा, ये जो ऑब्जर्वेटरी में बात कर रहा था उनके दो चित्र यहाँ पे दिखाए। ये कोडाईकनाल में ऑप्टिकल सोलर ऑब्जर्वेटरी है और जो Indian Institute of Astrophysics Bangalore operate करता है। और तो ये भी बहुत पुराना तंत्र है और इससे बहुत अध्ययन हुआ सन के बहुत सारी चीजों का, सन की फ्लेयर्स का और सन से के रोटेशन का, जिसका अध्ययन मैंने भी बाद में बहुत सारे इमेजेस से किया। दूसरी यहाँ पे ये जो ऑब्जर्वेटरी है उदयपुर सोलर ऑब्जर्वेटरी, एक डॉक्टर भटनागर थे, अरविंद भटनागर, उन्होंने प्रारंभ करी थी। और ये उदयपुर की फतेह सागर लेक में एक आइलैंड है छोटा, उस आइलैंड पे ये है। उनके टाइम पे ये वाला टेलीस्कोप बना था और ये अभी नए टेलीस्कोप वहां पे लगे हुए हैं और बहुत काम इसमें भी होता है। पर अर्थ से सन की स्टडी करने का एक लिमिटेशन रहता है जो वर्ल्ड ओवर ही है कि सन से आने वाला केवल जो ऑप्टिकल सिग्नल है वो तो हमारी पृथ्वी तक आ जाता है, और उससे आने वाली एक्सरे, उससे आने वाली गामा रेज, उससे आने वाली अल्ट्रावायलेट, एक्सट्रीम अल्ट्रावायलेट, काफी सारी माइक्रोवेव्स और कुछ रेडियो वेव्स भी हमारी अर्थ तक नहीं आती। कुछ माइक्रोवेव और रेडियो वेव कुछ आती है बट सब नहीं आती। और <clears throat> तो इस प्रकार से ये आवश्यकता वर्ल्ड ओवर फील करी गई कि सन का, क्योंकि सन एक तरह से एस्ट्रोफिजिकल लेबोरेटरी है, क्योंकि सन सबसे नियरेस्ट तारा है और इसका बहुत विस्तृत रूप से हम लोग अध्ययन कर सकते हैं, बहुत सारी डिटेल में अध्ययन हो रहा भी है और आगे भी होगा। और इससे जो हम सीखते हैं उसको हम दूसरे तारों पे, दूसरे गैलेक्सीज के तारों पे उसका लगा करके, स्केल डाउन मॉडल वगैरह लगा करके उनके विषय में विचार करते हैं, सोच करते हैं। इसलिए सैटेलाइट बनाने की सबसे मूल आवश्यकता वो हुई थी। और सैटेलाइट की भी मैं सूक्ष्म रूप से कहानी सुनाऊं तो उसमें वर्ल्ड वार 2 के बाद में प्रभावशाली देश थे और दोनों ही अपने आप को टेक्नोलॉजी में बहुत बड़ा मानते थे। तो इन दोनों में एक टेक्नोलॉजी का कंपटीशन शुरू हुआ और उस कंपटीशन में सैटेलाइट बन गए। और उसमें सबसे पहले रशिया ने एक सैटेलाइट छोड़ा जिसमें वास्तव में कोई पेलोड नहीं था, उसने कुछ भी अध्ययन नहीं किया, बट एक खोखा बनाया और उसमें थोड़ा बैटरी वगैरह और कम्युनिकेशन का जो ऑपरेट करने के लिए सिस्टम चाहिए वो ही भेज दिए और वो ऊपर उड़ा दिया। तो वो पहला एक सैटेलाइट था, सो कॉल्ड सैटेलाइट, जो आकाश में हुआ। और फिर अमेरिका ने बहुत सारे छोड़े, और इससे के फिर बाद में ये आइडिया आया कि इससे तो बहुत सारा अध्ययन ऐसा किया जा सकता है जो हम ग्राउंड से नहीं कर सकते। तो आज इसमें एक बड़ा हेल्दी एटमॉस्फेयर है कि सन के लिए अभी तक कम से कम भी 30 सोलर मिशन जा चुके हैं, नासा के, ईसा के, और रशिया के भी कुछ हैं, जापान के बहुत सारे हैं, और बहुत सक्सेसफुल, बहुत सारी उससे ज्ञान वृद्धि हुई है। उसके कुछ रिजल्ट भी मैं जो मैंने और मेरे जो साथियों ने पीआरएल में किया, वो भी मैं आपके साथ शेयर करने का प्रयास करूंगा। तो पर जिस प्रकार का प्रयास अभी इसरो ने किया, ऐसा इस तरह का सैटेलाइट सन की स्टडी के लिए अभी तक पहले भेजा नहीं गया। इसीलिए मैं ये कहता हूं कि Aditya L1 एक केवल सैटेलाइट नहीं है, ये एक सोलर ऑब्जर्वेटरी है जो स्पेस में है, L1 point पे है। तो पहले मैं वो आपको L1 point बताऊं ये कहाँ है। ये जो स्केल राइट साइड पे आप देखते हैं, ये स्केल मतलब इसका जो स्केल है वो आप मतलब टू the scale नहीं है, थोड़ा उसमें देखें, ये हमारी पृथ्वी है और ये सूरज है सेंटर में, और हमारी पृथ्वी सूर्य की ऐसा परिक्रमा करती है। इसमें अर्थ मतलब हमारी अर्थ का तो बहुत कम मास है, पर यदि हम इसके इस लाइन पर जाएं तो इसमें एक बिंदु ऐसा आता है कि जहां पे अर्थ का ग्रेविटेशनल फोर्स और सन का ग्रेविटेशनल फोर्स ये दोनों समान हो जाते हैं। तो इस तरह के पॉइंट को लैग्रेंजियन पॉइंट कहते हैं। और बाद में जब ये जोसेफ लुइस लैग्रेंज नाम के एक मैथमेटिशियन थे, उन्होंने इसका पूरा अध्ययन किया तो उन्होंने बताया कि ऐसा एक ही नहीं बल्कि 5 पॉइंट होते हैं। तो ये वाले पॉइंट को कहते हैं L1 पहला पॉइंट, और एक इसी तरह का पॉइंट यहाँ पे होता है, वो L2 कहते हैं। फिर सन के दूसरी तरफ ये एक L3 point है, और ये L4 जो इस साइड पे है, और L5 यहाँ पे है। तो इसमें सबसे ज्यादा सरल जाना और सबसे ज्यादा स्टेबल रहने वाला ये L1 है। इसलिए ज्यादातर जो सोलर मिशन आदित्य वो इसी पॉइंट पे जा रहा है। और इस पॉइंट इसमें क्या होता है कि बहुत थोड़े फ्यूल कंजम्पशन से बहुत लंबे अरसे तक कोई भी सैटेलाइट, कोई भी मिशन वहां पर सरवाइव कर सकता, रह सकता है।
बाकी दूसरों पे भी ये तो ये दूर है पृथ्वी से, तो वहां तक जाने में भी ज्यादा फ्यूल की जरूरत पड़ती है। L3 तो बहुत ही ज्यादा है। फिर भी अमेरिका ने कुछ सब साल पहले एक प्रयास किया था जिसमें L2 और L3 इस पे दो सैटेलाइट रखे थे, जिनको का मूल उद्देश्य ये था कि वो सन को लगभग बराबर दूरी से दोनों तरफ से देखेंगे और वो स्टीरियोस्कोपिक, जैसे हमारी भगवान ने दो आंखें दी हैं और इन दो आंखों से हम देखते हैं तो उसको कहते हैं हम डेप्थ भी समझ सकते हैं। तो ऐसे स्टीरियोस्कोपिक टेलीस्कोप इन दोनों में रखे थे, पर देवयोग ऐसा संयोग हुआ कि यहाँ पर L3 वाला ने काम नहीं किया और ये स्टीरियो सैटेलाइट तो ये तो अभी भी काम करता है, जिसको स्टीरियो ही नाम दिया, स्टीरियो 1 एंड स्टीरियो 2, तो वो है। तो ये L1 point की विशेषता है। और जैसा कि आप सब लोग लगभग जानते ही हैं कि 2 सितंबर को और Aditya L1 Sriharikota से लॉन्च हुआ और सबसे पहले ये अर्थ के अराउंड वाले ऑर्बिट में, लो अर्थ ऑर्बिट में सैटेलाइट ने पहुंचा दिया और वहां पे घूमने लगा। फिर उसके बाद इसको थ्रस्ट दे करके यहाँ पे इसका जो ये इसमें दो पॉइंट होते हैं ना, एक को कहते हैं पेरिजी और एक अपोजी। पेरिजी जो पास वाला, जैसे ये ऑर्बिट ले तो ये अपोजी है और ये पेरिजी है। तो उस बूस्टिंग में ये रखा कि पेरिजी जो पास वाला पॉइंट है उसको तो लगभग समान रखा, पर अपोजी को बढ़ा दिया। तो इस प्रकार से पहले, दूसरे, तीसरे, चौथे में ये अपोजी बढ़ती चली गई और पांचवें ऑर्बिट में उसको इतना थ्रस्ट दे दिया कि वो फिर अर्थ का जो स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस SOI लिखा है ना, अर्थ स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस, उसको बाहर निकल गया। उसका मतलब ये नहीं है कि यहाँ पे उसका अर्थ का ग्रेविटेशनल फोर्स नहीं लगता, क्योंकि ग्रेविटेशनल फोर्स तो इस पे L1 पे भी लगेगा, इवन जो सूरज से भी बाहर चला जाए उस पर भी लगेगा, क्योंकि ग्रेविटेशनल फोर्स एक ऐसी फोर्स है जो कभी खत्म नहीं होती है, इनफाइनाइट डिस्टेंस तक लगती रहती है। उसकी मात्रा कम हो जाएगी, are square के हिसाब से <coughs> मात्रा कम हो जाएगी। तो जो स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस से एग्जिट होने का मतलब है कि अब ये ऐसा हो गया कि इसको अर्थ का परिक्रमा नहीं करना पड़ेगा, तो अब ये स्पेस में ही ट्रेवल करता जाएगा और उसको कहती है क्रूज वाला फेज है जो आजकल चल रहा है। आजकल इसी फेज पे वो नियमित जा रहा है। और लगभग 6 जनवरी के आसपास जाकर पहुंच जाएगा। और वहां पे ये भी टू the scale नहीं है, तो ये सिर्फ दर्शाया है कि ऐसे इसके L1 point पे, एग्जैक्ट पॉइंट पे पहुंचना तो बहुत मुश्किल है, तो उसके चारों तरफ ये थोड़ा घूमेगा और वहीं से फिर ये सन की ऑब्जर्वेशन लेगा। और सन की ऑब्जर्वेशन में ये होगा कि क्योंकि जैसा पहले चित्र में दिखाया था कि ये हमारी अर्थ है, ये सन है, और इस L1 point पे हमारा Aditya L1 यहाँ पे, यहाँ थोड़ा छोटा एक सर्किल बना के घूमेगा, तो इसको सन भी हमेशा दिखाएगा और पृथ्वी भी हमेशा दिखाएगी। तो सन से जो ऑब्जर्वेशन लेता रहेगा उसको पृथ्वी पे भेजता रहेगा। ये इस प्रकार के सैटेलाइट की सबसे बड़ी विशेषता है कि इसको सूरज का कभी इक्लिप्स नहीं होगा, कोई हिंड्रेंस नहीं आएगी और ये निरंतर ऑब्जर्वेशन लेगा। इसीलिए इस तरह के जो सैटेलाइट हैं वो बहुत कंटिन्यूअस और बहुत रिलायबल डेटा प्रोडक्ट देते हैं, जिसका बहुत सारा अध्ययन किया जाता है। तो अब मैं इसमें जो 7 पेलोड है उनके आपको नाम बताने का प्रयास करूंगा। तो इसमें सबसे पहला जो पेलोड है, इन पेलोड को दो कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं। पहले 4 सन की तरफ देखने वाले हैं, इनको कहते हैं रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट है। ये L1 point से सन को देखेंगे, ये वाला भी, ये भी, ये भी और ये वाला भी। ये जो नीचे के 3 हैं ये सन को नहीं देखेंगे, ये केवल वहां पे इंसिटू मेजरमेंट लेंगे, वहां पे किस प्रकार का प्लाज्मा है, किस प्रकार का टेम्परेचर है, कौन कौन से प्लाज्मा में पार्टिकल है, कितनी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है, कितनी प्रोटॉन डेंसिटी है और कितनी हैवियर एलिमेंट्स की डेंसिटी है, वो मेजर करेंगे। और उसी तरह से इसका जो लास्ट वाला जिसको कहते हैं advance triaxial high resolution digital magnetometer MAG, जिसको ये बेंगलोर में एक लियोस करके इसरो की यूनिट है उसने बनाया है। तो ये अर्थ का वहां पे सन से जो मैग्नेटिक, जैसा हमारे पर अर्थ, हमारी अर्थ का भी मैग्नेटिक फील्ड है, सन का भी मैग्नेटिक फील्ड है, और लगभग काफी पिंडों का जितने आकाश में हम देखते हैं उनका मैग्नेटिक फील्ड होता है। तो ये सन के मैग्नेटिक फील्ड को L1 point पे, वो L1 point तक भी आता है, वहां उसका पूरा अध्ययन करेगा कि वो उसका एक्स कंपोनेंट कितना है, वाई कंपोनेंट कितना है, जेड कंपोनेंट कितना है और टोटल कितना मैग्नेटिक फील्ड है और उसकी डायरेक्शन क्या है और कैसे समय के साथ वो बदलता है, तो ये वो मेजर करेगा। दूसरा जो नीचे से है ये भी इंसिटू मेजरमेंट का है, इसको स्पेस फिजिक्स लेबोरेटरी जो VSSC में है और फिजिकल रिसर्च लेबोरेटरी, इन दोनों ने मिलकर, साइंटिस्टों ने मिलकर बनाया है, जिसका नाम है plasma analyser package for Aditya 1, और इसको शॉर्ट में कहते हैं पापा। और फिर तीसरा जो है Aditya solar wind particle experiment, फिजिकल रिसर्च लेबोरेटरी के वैज्ञानिकों और स्पेस एप्लीकेशन सेंटर के वैज्ञानिकों ने मिलकर बनाया है। अब जो ये रिमोट सेंसिंग वाले पेलोड्स हैं, ये जिनमें सॉफ्ट एक्सरे का है, जो UR Rao space science centre Bangalore है उसने बनाया है, जो सॉफ्ट एक्सरे को मेजर करेगा, उसके इमेज लेगा और वो देगा। फिर हाई एनर्जी वाले जो हार्ड एक्सरे जिसको कह सकते हैं, उसके लिए भी अलग से एक स्पेक्ट्रोमीटर है, उसको भी उधर जो UR Rao space science centre उसने बनाया है। और तीसरा है ये Solar Ultraviolet Imaging Telescope. तो ये जो टेलीस्कोप है ये आयु का पूना में और लियोस जो बेंगलोर में है, और ये बहुत बड़ा सिस्टम है। ये 7 वेवलेंथ पे सन की ऑब्जर्वेशन लेगा, अल्ट्रावायलेट रेंज में 7 वेवलेंथ पे मेजरमेंट करेगा। तो इसको इन 4 संस्थाओं ने मिलकर बनाया है। और सबसे पहला Visible Emission Line Coronagraph, जो कोरोना, मैं इसकी चित्र एक दो दिखाने का प्रयास करूंगा, जो पहले उससे इसको लियोस ने और Indian Institute of Sciences Bangalore ने और स्पेस एप्लीकेशन सेंटर अहमदाबाद ने बनाया है। और जैसा कि मैंने पहले बताया था कि ये हमारी पृथ्वी है यहाँ पे, और हमारी पृथ्वी का भी चुंबकीय क्षेत्र है जिसको हम कहते हैं मैग्नेटोस्फीयर। और हमारे ये सन है, सन में भी मैग्नेटिक फील्ड है, और सन में से निरंतर प्लाज्मा करीब 3, मतलब जो नॉर्मल स्टेट में 300 किलोमीटर से 400 किलोमीटर 500 किलोमीटर प्रति सेकंड की गति से प्लाज्मा निरंतर निकलता रहता है, और वो इंटरप्लेनेटरी मीडियम में हमेशा फ्लो करता है। और वो आकर के यदि सन ना हो या सन से सोलर विंड ना आए तो हमारी अर्थ का जो मैग्नेटिक फील्ड है वो डाइपोलर हो, मतलब ये दोनों तरफ लगभग समान फैले। पर ये चूंकि प्लाज्मा हाई वेलोसिटी से प्लाज्मा आता है, ये अर्थ का जो डे साइड वाला मैग्नेटिक फील्ड है उसको दबा देता है और कुछ को इवन तोड़ भी देता है, और टूट करके पीछे की तरफ घूमने लगता है। और रात वाली साइड में मैग्नेटिक जो मैग्नेटोस्फीयर है उसका जो डायमेंशन है वो दिन वाले मैग्नेटोस्फीयर से 10-20 गुना ज्यादा हो जाता है, बहुत बड़ा हो जाता है। पर हमारा जो ये Aditya L1 है ये हमेशा हमारे जो अर्थ का जो मैग्नेटिक फील्ड है उसके इन्फ्लुएंस से बाहर रहेगा। तो ये केवल सन से जो मैग्नेटिक फील्ड आ रहा है, सन से जो सोलर विंड आ रही है, सन से जो चार्ज पार्टिकल आ रहे हैं, उनका अध्ययन करें। तो ये इसका लोकेशन है।
तो अब मैं थोड़ा सा आप लोगों को सन के विषय में बता देता हूँ। सन जो है के भी बहुत सारे भाग हैं, आज हम जानते हैं उनको कि सबसे अंदर वाला भाग जो मैंने यहाँ एक नंबर 1 दिया है वो इसका कोर है। यहाँ पे एनर्जी पैदा होती है, यहाँ पे फ्यूजन रिएक्शन होता है, हाइड्रोजन मिल करके हीलियम बनाती है, और जो हीलियम बनती है उसकी मात्रा कम होती है और हाइड्रोजन जो कम आती है उसकी मात्रा ज्यादा थी, तो दोनों के मात्रा का मास का जो डिफरेंस है वो बहुत बड़ी ऊर्जा के रूप में उत्पन्न हो जाता है। और वो ऊर्जा ये रेडिएटिव जोन जो बहुत डेंसिटी वाला है, इससे थोड़ा कम बट बहुत ज्यादा डेंसिटी है, वहां पे पार्टिकल मूव नहीं कर सकते, तो वो रेडिएशन के द्वारा उस एनर्जी को ऊपर ट्रांसमिट करते हैं। और फिर काफी जहां प्लाज्मा चल सकता है, डेंसिटी यहाँ भी ज्यादा है पर यहाँ पे उनका मोशन संभव है, इसलिए उसको कन्वेक्शन जोन कहते हैं। और जो हम सूरज देखते हैं वो ये 4 नंबर है, ये फोटोस्फीयर है, उसको हम देखते हैं जो हमें दिखाई पड़ता है। फिर इसके बाहर भी इसी पे ही सनस्पॉट होते हैं, जो सबसे जो मोस्ट एक्टिव और सबसे ज्यादा एनर्जेटिक जिनको माना जाता है सोलर फिजिक्स में, वो ये सनस्पॉट्स है जो फोटोस्फीयर के ऊपर होते हैं। और इसके ऊपर ये बहुत बड़ा, ऐसे तो एक transition region भी होता है जो है जो इस चित्र में नहीं दिखाया गया, ये फोटोस्फीयर इस पूरा क्रोमोस्फीयर होता है, उसके बाद एक transition region होता है, वो भी छोटा ही होता है, और फिर कोरोना होता है जो बहुत बड़ा होता है। ये क्रोमोस्फीयर, transition region और कोरोना, इनको जब तक सैटेलाइट नहीं थे, सैटेलाइट नहीं भेजे जाते, तो इनका अध्ययन तब केवल पूर्ण सूर्य ग्रहण में ही किया जा सकता था। तो हमारे बहुत सारे वैज्ञानिक जिन्होंने भी Aditya L1 में कई पेलोड बनाए, उन्होंने पहले ये ग्रहण के टाइम में अपने देश में भी और विदेशों में जाकर के भी बहुत सारे अध्ययन किए उस क्रोमोस्फीयर के और transition region के और कोरोना के। तो उन्हीं के आधार पे इन्होंने आगे टेलीस्कोप बनाए। तो संक्षेप में ये इतना ही बताता हूँ। और अब मैं जो इसमें स्पॉट्स होते हैं उनके विषय में थोड़ा बताऊंगा कि ये सनस्पॉट एक बड़ा विचित्र तरह का तंत्र है कि कभी जैसे ये यहाँ पे मार्च 2001 की एक इमेज है जिसको कल हम कहते हैं, इसमें बहुत सारे स्पॉट है। देखिए यहाँ सब जगह बहुत स्पॉट्स है, तो मतलब लगभग 100 जैसे स्पॉट है टोटल यदि इनको सबको काउंट करें तो।
और इधर करीब 4 महीने बाद की, एक 4 साल बाद की इमेज है, जनवरी 2005 की, इसमें कोई नहीं है। और यहाँ पे 2005 नहीं, 5, 6, 7, 8 लगातार 2-3 साल तक ऐसा रहा था कि सन के ऊपर एक आध स्पॉट को छोड़कर कोई स्पॉट नहीं दिखता था। उन सब को कहते हैं सोलर मिनिमम और इसको कहते हैं सोलर मैक्सिमम। और इसमें से किसी स्पॉट का यदि हम मैग्नीफाई करके चित्र देखें, जो ऑब्जर्वेशंस के द्वारा किया जा सकता है, वो एक यहाँ पे दिखाया है, तो उससे हमें पता लगता है इनका नंबर बदलता है, इनका एरिया बदलता है, इनकी शेप बदल जाती है, साइज बदलता है। और ये स्पॉट जन्म लेते हैं और इवॉल्व होते हैं, पहले छोटे रहेंगे, बड़े हो जाएंगे, और कभी कभी इनमें मतलब रहेंगे पर इरप्शन हो जाएगा, और जब वो इरप्शन होता है उसी को हम कहते हैं सोलर फ्लेयर। बहुत ह्यूज एनर्जी सूरज से उत्पन्न होती है जो हमारे अर्थ तक। मैं एक दो एग्जांपल दिखाऊंगा यहाँ पे, मतलब सबसे बड़ी मतलब आजकल की हिस्ट्री में, मतलब ह्यूमन हिस्ट्री में करीब 1858 में सोलर फ्लेयर आई थी, बहुत बहुत ही लार्ज थी। हालांकि उन दिनों टेक्नोलॉजी उतनी ज्यादा नहीं थी, पर टेलीग्राफ सिस्टम वर्ल्ड में बहुत जगह थे, सब जगह ही थे लगभग। टेलीग्राफिकली वो तंत्र पैदा हो गए थे, और बिजली थी जिसमें ट्रांसफॉर्मर्स होते हैं, तो इनमें से बहुत सारे ट्रांसफॉर्मर जल गए थे और बहुत सारा बिजली का तंत्र खराब हो गया था, और टेलीग्राफ ने तो टोटली काम करना बंद कर दिया, रेडियो स्टेशन काम नहीं करते थे, तो उतना बड़ा वो था। उसके बाद से इतना बड़ा आया नहीं, बड़े बड़े बहुत सारे आए पर उतना बड़ा अभी तक आया नहीं है। आज यदि ऐसा वाला बड़ा आ जाए तो हमारे सैटेलाइट सडनली फेल हो जाएंगे, और हमारा अभी तो चूंकि टेक्नोलॉजी हमारे हर जीवन के हर पार्ट में टेक्नोलॉजी है, हम कार चलाते हैं तो वो स्पेस टेक्नोलॉजी पर निर्भर करता है, हम टिकट खरीदते हैं तो वो सब खरीदे बातें हैं, जितने भी चीजें हैं, और बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट भी स्पेस टेक्नोलॉजी से काफी प्रभावित है। हमारे टीवी एंटरटेनमेंट के साधन, रेडियो के साधन, सब उसी पे है। तो उन सब में एकदम से ऐसा यदि वो हो जाए तो it will be very chaotic situation, बहुत बुरा हो जाएगा। अब इन्हीं स्पॉट्स का एक क्रिया है जिससे ये पता लगा था कि हमारा सन घूमता है। इसमें आपने देखा ये स्पॉट ऐसे चलते हुए दिखाई दे रही है, ये सन की कई दिन की इमेज की मूवी बनी हुई है। ये तो फोटोस्फेरिक है। इसी प्रकार के किसी भी वेवलेंथ की आज हम बना सकते हैं। जैसे यहाँ पे ये हम लोगों ने बनाई, और ये एक्सट्रीम अल्ट्रावायलेट की है, इसमें और अच्छी तरह से ये 51 डेज की सन की इमेज को लेकर के उनको 10 सेकंड में एक मूवी की तरह से चलाया है। एक बार और देख सकते हैं इसको। तो इसमें ये इसका मोशन बहुत क्लियरली दिखता है। और हमारे ग्रुप ने इस पर बहुत सारा अध्ययन किया, इसीलिए मैंने ये चित्र यहाँ आपको दिखाया। और इसका दिखाने का मेरा, सॉरी अब इसको आगे चले जाइए। तो ये सन का रोटेशन जब पहले सबसे पहले गैलीलियो ने देखा था और उन्होंने सन को ही देख करके, वो तब तो मतलब फोटोग्राफी थी नहीं, तो इमेजेस को कंप्यूटर भी नहीं थे, तो वो टेलीस्कोप को एक जो सन बनता था, इमेज बनती थी, उसको दीवार पर प्रोजेक्ट करके और वहां पे पेपर रख करके उस पर स्पॉट्स की पोजीशन बनाते थे। और वो पोजीशन आज की बनाई, कल की बनाई, परसों, ऐसे लगातार कई दिनों की बनाए, तो उससे सबसे पहली बार आज से करीब 450 साल पहले ये पता लगा कि हमारा सन हमें देखने में स्थिर लगता है, पर ये स्थिर है नहीं, ये घूमता है। जैसे हमारी पृथ्वी अपनी एक्सिस, इसी प्रकार से हमारा सूरज भी घूमता है। और फिर बाद में जब इसको filament, plages, x-ray, bright point, बहुत सारी चीजों में जब इसका अध्ययन किया और दूसरे मेथड एक डेवलप हो गया जो स्पेक्ट्रोस्कोपिक है, जिसमें जब सन घूमता है, जैसे ऐसा सन घूमेगा तो इसका एक भाग हमारी तरफ को आएगा और एक भाग हमारे से दूर को जाएगा। तो जो हमारी तरफ को भाग आएगा उसमें फ्रीक्वेंसी बढ़ जाएगी और जो दूर का जाएगा उसमें वेवलेंथ बढ़ जाएगी, फ्रीक्वेंसी घट जाएगी। तो इनको कहते हैं blue shift and red shift. तो इन शिफ्ट्स के द्वारा भी सन किस गति से रोटेट होता है वो पता लगाया जा सकता है। और उसी में पता लगा कि सॉलिड है, सूरज सॉलिड तरह से नहीं घूमता। उसकी मैं कुछ एग्जांपल आपको आगे दिखाऊंगा। और हम लोग, हमारे ग्रुप ने, हम लोगों ने एक नया मेथड डेवलप किया जो आजकल बहुत यूज होता है। इसका सबसे पहला ये इनमें से सब इन दोनों मेथडों की तुलना में सरल है और इससे जो रिजल्ट्स आते हैं वो ज्यादा एक्यूरेट है। ऑब्जेक्टिव, इनमें, इन दोनों में सब्जेक्टिविटी इन्वॉल्व है, पर इसमें सब्जेक्टिविटी नहीं है, ऑब्जेक्टिव रिजल्ट आते हैं और बहुत एक्यूरेट रिजल्ट आते हैं। और पहले हमने ये रेडियो एमिशन पे यूज किया था, फिर रेडियो इमेजेस पे यूज किया, एक्सरे इमेजेस पे यूज किया, यूवी इमेजेस सन की उन पे किया। तो इसमें से ये रेडियो इमेज तो ग्राउंड बेस्ड टेलीस्कोप पर नहीं हुई थी।
और स्टीरियो जो मिशन थे उनसे हमने डेटा लेकर के उन पर काम किया। तो अब मैं उसके विषय में थोड़ा बताऊंगा आपको कि हम कोई भी सन की ऐसा इमेज, कोई भी मेजरमेंट लें और उसको टाइम के साथ, यहाँ पे रोज की एक एक वैल्यू है और ये 365 दिन है, ये पहला दिन यहाँ और यहाँ पे 365 दिन, और उसकी इंटेंसिटी को, ये आर्बिट्रेरी स्केल इंटेंसिटी का है, उसे हम प्लॉट करें तो वो इस तरह से वेरी करती है। इसमें यदि आप देखें तो ये करीब 27 डे का डिफरेंस है, काफी में, कुछ में नहीं है क्योंकि साथ में नॉइज है। तो इसी के लिए हमने एक मेथड डेवलप किया कि इस डेटा का हम ऑटो कोरिलेशन करेंगे। इस डेटा का ऑटो कोरिलेशन का एक कंप्यूटर प्रोग्राम बनाया जिसमें क्या करते हैं कि ये सीरीज ली, इसकी एक डुप्लीकेट कॉपी बनाई, दोनों को कंपेयर करेंगे, तो चूंकि एक सी है तो उसका जो कंपैरिजन कोएफिशिएंट है वो एक आ जाएगा। फिर इसमें एक को तो ये ऐसा ही रखा, दूसरी का पहला पॉइंट निकाल दिया, पहले पॉइंट को नहीं रखा और पहले वाली का लास्ट वाला पॉइंट निकाल दिया, और अब इन दोनों को कंपेयर किया तो अब ये लगभग सेम तो है पर एग्जैक्टली सेम नहीं है, तो इसका कोरिलेशन घटने लगता है। और इस तरह से करते चले जाएं तो ये जो कर्व बनता है वो इस तरह का बन जाता है कि यहाँ एक से शुरू होता है, घटता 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 बहुत कम हो जाता है और फिर से बढ़ने लगता है, और फिर एक बार नहीं अनेकों बार ऐसे ऐसे बढ़ता है। तो इसको कहते हैं, यदि किसी टाइम सीरीज में जैसे सन की है, इसमें यदि कोई पीरियोडिसिटी है, जैसे घूमती है तो घूमने का इसमें पीरियड इनबिल्ट हो जाता है, इसकी फ्लक्स में वो मॉडुलेट कर देता है, इसीलिए हम इस मेथड को फ्लक्स मॉडुलेशन कहते हैं। और इसका जो ये पहला पीक है ये इसका एग्जैक्टली रोटेशन पीरियड बताता है। तो इस प्रकार से हम बहुत ही ऑब्जेक्टिव तरीके से सन का रोटेशन पीरियड मेजर कर सकते हैं। और जब हमें तो इसको हमने जैसा कई कई रेडियो वेव से यदि हम करें तो उसमें हमने ये भी पहली बार का ही ऑब्जर्वेशन था कि हमने पाया ये जो सन से जो रेडियो वेव आती है वो अलग अलग ऊंचाई से आती है। और इसी तरह से जो हमारा ये जो Aditya L1 गया और उसमें जो अल्ट्रावायलेट के 7 वेवलेंथ पर जो ऑब्जर्वेशन ली जाएंगी वो भी क्रोमोस्फीयर transition region के अलग अलग हाइट से आएंगी, तो उसमें सबकी डायनेमिक्स को स्टडी किया जा सकता है। तो यहाँ पर जब किया था ये 11 रेडियो फ्रीक्वेंसी से, तो इसमें पाया था कि ये जो रोटेशन पीरियड है ये और ये हाइट है, फोटोस्फीयर से हाइट 10 to the power 4 kilometre की यूनिट में, मतलब यहाँ जैसे 5 है तो इसका मतलब 5 into 10 to the power 4 kilometre की दूरी पर रोटेशन पीरियड 24.1 डे का है। और ये धीरे धीरे जैसे हाइट बढ़ती है, जब ये करीब 13 से भी ज्यादा हो जाती है, 13.5 जैसी हो जाती है, तो यहाँ पे आते आते ये 23.7, लगभग आधे दिन का अंतर आ जाता है। तो ये इस प्रकार से रोटेशन पीरियड घटता है, या इसको उल्टा करें तो इसका जो रेट है वो बढ़ता है। मतलब जिससे ये पता लगता है कि अंदर का कोरोना स्लो चलता है, बाहर का कोरोना तेज चलता है। तो अब इसको और आगे बढ़ाएं तो उसमें इमेजेस को जो हमने यूज करना शुरू किया, तो ये एक एक्सरे की इमेज है। तो इसमें हमने पहले इसका एक इक्वेटर की लाइन बनाई और हर एक 10-10 डिग्री पे ऐसे बैंड बना लिए, ऊपर को भी और नीचे। मैंने यहाँ दो दिखाए हैं, एक साउथ की तरफ एक नॉर्थ की तरफ, सबकी एवरेज इंटेंसिटी निकाल ली। तो इस प्रकार से एक इमेज को हम 18 पॉइंट में कन्वर्ट कर दिया। और इसी प्रकार की आज कल परसों, तो इस प्रकार से जैसी मैंने एक सीरीज दिखाई थी ऐसी हमारे पास 18 सीरीज होंगी और हर एक का यही ऑटो कोरिलेशन एनालिसिस करेंगे तो सब जगहों पे, मतलब इक्वेटर पे रोटेशन पीरियड क्या है, 10 डिग्री रोटेशन पीरियड हमें पता लग जाएगा। और इस रोटेशन पीरियड को यदि हम एक चित्र में बना के देखें तो ऐसा बन जाता है। तो यहाँ पे ये सन का इक्वेटर है, जीरो जो है जीरो लैटिट्यूड है, और ये पॉजिटिव लैटिट्यूड है 20, 30, 40, 60 नॉर्थ पोल की तरफ, और ये सन के साउथ पोल की तरफ। और इस एक्सिस पे जो दिखाया है ये इनके साल के ऑब्जर्वेशन के ईयर है। 92 से हमने एनालिसिस शुरू किया था, 92, 93, 94, 96 तक का यहाँ पे दिखाया है। तो इसमें यदि आप देखें, और जो रोटेशन पीरियड है उसको हमने ये कलर कोड से रिप्रेजेंट कर दिया कि ये जो ब्लू, डार्क ब्लू कलर है वो हमें बताएगा कि वहां 24 डे रोटेशन पीरियड, जैसे यहाँ पे है इस पार्ट में है, या थोड़ा लाइट ब्लू जो है वो 25 बताएगा, ये 25 वाला रीजन है। और जो ये ग्रीन देख रहे हैं आप, ये 26 है। येलो रिप्रेजेंट करता करीब 27 दिन को, और रेड जो है वो सबसे ज्यादा लंबा पीरियड है, 28 दिन का है। तो इस प्रकार से आप देखें तो लेटीट्यूड के सापेक्ष यदि ध्यान से देखें तो इन ईयर्स में तो लगभग कोई बहुत थोड़ा वेरिएशन है, बट 93 वाले 92, 93, 94 में देखें तो बड़ा वेरिएशन है। लाल केवल इसी तरफ दिखता है, इस तरफ दिखता नहीं। और यदि हम पूरे इन 6 साल इन सालों का एवरेज ले लें तो एवरेज रोटेशन पीरियड इस प्रकार से वैरी होता है।
तो इक्वेटर पे तो कम है, पर दक्षिणी ध्रुव की तरफ जाते हुए और उत्तरी ध्रुव जाते हुए दोनों तरफ ये रोटेशन पीरियड बढ़ता है, पर बढ़ने का जो रेट है वो अलग अलग है। इसके पहले जो ऑब्जर्वेशन लोगों ने ग्राउंड बेस से बहुत सारा डेटा एनालाइज किया था, उसमें ये एसिमेट्री के नॉर्थ साउथ में एसिमेट्री है, इसका पता नहीं था। तो ये क्योंकि इसमें बहुत सारी डेटा पॉइंट है, तो उसी से हमें पता लगा कि सन में जो रोटेशन होता है वो एक तो डिफरेंशियल है, डिफरेंशियल तो ग्राउंड बेस्ड ऑब्जर्वेशन ने भी बताया था तो उससे होता है, पर ये डिफरेंशियल होने के साथ वो डिफरेंशियलिटी नॉर्थ में और साउथ में अलग है। यहाँ को ये जल्दी से बढ़ता है, यहाँ धीरे धीरे बढ़ता है, तो इसको कहते हैं नॉर्थ और साउथ की एसिमेट्री। और ये इसको कहते हैं सोलर साइकिल का 22वें सोलर साइकिल का डिक्लाइनिंग फेज है ये ईयर्स। और यदि हम अगले 6 महीने का देखें, वो राइजिंग फेज है इसके आगे वाले साइकिल का। उसमें यहाँ भी सब वही चीजें हैं, ये इक्वेटर है 0, ये नॉर्थ लेटीट्यूड है, ये साउथ लेटीट्यूड है, और ये ईयर्स है। ये 90, वो 96 तक का था, ये 96 है 2001 का है, और ये राइजिंग फेज है सन का। तो इसमें देखेंगे तो अब ये रेड दोनों तरफ आ गया, तो यहाँ पे ये सिमेट्रिक हो गया। डिफरेंशियल है, इक्वेटर पे सबसे कम है, वो नॉर्थ में भी बढ़ता है, साउथ में भी बढ़ता है, और बढ़ने की दर लगभग समान है। तो इसका मतलब एसिमेट्री डिफरेंशियलिटी है, उसमें एसिमेट्री होती भी है और ये एसिमेट्री घट भी जाती है। अब अगले 6 महीने का फिर देखेंगे तो उसमें वह उल्टा हो गया, अब रेड इधर आ गया नॉर्थ की तरफ, जो पहले साउथ में था। तो यहाँ पे नॉर्थ में ज्यादा डिफरेंट फास्ट रेट से रोटेशन पीरियड बढ़ा और साउथ में कम बढ़ा। तो इसमें भी एसिमेट्री है, और इस एसिमेट्री का जो डायरेक्शन है वो एक करीब 11, 12, 13 साल पहले से उल्टी हो गई। तो इसका भी एक पीरियड हमने उन्होंने डिटरमिन किया कि करीब 22 साल के पीरियड से रिपीट होगी। उसकी अभी ऑब्जर्वेशन उतनी है नहीं, बट भविष्य में उसका पता लगेगा। इसी प्रकार से और एक रिसेंट अध्ययन, ये जयदेव, इसमें जो ये मैं डेटा दिखा रहा हूँ, ये हमारे बहुत सारे साथी जिन्होंने मेरे साथ में पीएचडी किया, उन्होंने बहुत काम किया, उन्हीं का काम है। ये जयदेव शर्मा एक स्टूडेंट है और उन्होंने रिसेंटली 2 ही साल पहले मेरठ यूनिवर्सिटी से पीएचडी किया है, और उन्होंने एक्सट्रीम अल्ट्रावायलेट की इमेजेस, एक सोलर डायनेमिक ऑब्जर्वेटरी है नासा की, उसका और स्टीरियो दो का डेटा उन्होंने एनालाइज किया। और यहाँ पे ये 2018 का चित्र है इसमें, और इसमें भी वो रोटेशन यहाँ स्केल यहाँ दिखाया है कि ये ब्लू कलर जो है ये इक्वेट, हाँ यहाँ पे मतलब ये इसको टेम्परेचर है, ये फ्रीक्वेंसी से रिलेटेड है कि सन में कोरोना में यहाँ पे टेम्परेचर ये लॉग स्केल में है, तो यहाँ पे 5.8 लिखा, इसका मतलब 5.8 मतलब 10 to the power 5.8 degree Kelvin temperature है। यहाँ 5 10 to the power 6 degree Kelvin है, 6.2 है, 4 6 8, और यहाँ 10 to the power 7 degree Kelvin temperature है कोरोना में, तो सन के बाहर वाले एटमॉस्फेयर में। और उसमें ये लैटिट्यूड के साथ रोटेशन पीरियड बनता है। ये इक्वेटर है, ये नॉर्थ लैटिट्यूड है और ये साउथ लैटिट्यूड है। और यहाँ पे भी कलर कोड लगभग वैसे ही है। इसमें भी आप देखते हैं कि ये इसमें एसिमेट्री भी दिखती है, टेम्परेचर के साथ भी परिवर्तन दिखता है, और ये भी पता लगता है कि इक्वेटर पर लगभग सभी सालों में रोटेशन पीरियड कम है। तो ये एक और बड़ी विविधता हम लोगों को इसमें मिली थी। तो इस प्रकार से ये जो रिजल्ट्स हैं ये बहुत अच्छे और नए हैं, जो पहले सोलर फिजिक्स को पता नहीं था। और एक अभी एक तंत्र, ये करीब 20 एक साल पहले एक तंत्र बना, जैसे कि पृथ्वी पे हम लोग ये अर्थक्वेक या अर्थ के अंदर क्या क्या लोहा कहाँ मिलेगा, स्पेशली ONGC में ऑयल गैस, नेचुरल गैस का पता लगाने के लिए सेस्मोलॉजी का उपयोग करते हैं। उसी सिद्धांत को सन के ऊपर लगाया, जिसको हीलियोसेस्मोलॉजी कहते हैं। और इस हीलियोसेस्मोलॉजी के लिए 6 लाख ऑब्जर्वेटरी है वर्ल्ड में, जिनमें से एक ऑब्जर्वेटरी उदयपुर सोलर ऑब्जर्वेटरी के तत्वाधान जो फिजिकल रिसर्च लेबोरेटरी चलाती है, उसमें एक टेलीस्कोप वहां पे है। और ऐसे 5 टेलीस्कोप इस प्रकार से पूरे ग्लोब पे लगाए हुए हैं कि हमेशा सन कम से कम 2 ऑब्जर्वेटरी देखती रहे, मतलब वहां से ऑब्जर्वेशन लिया जा सके। कई बार तो ज्यादा में भी होता है, पर कम से कम 2 से तो दिखना ही चाहिए। और इस प्रकार से वो कंटिन्यूअस डेटा लेकर के उससे, जैसा हमारी सेस्मोलॉजी अर्थ के अंदर की बात बताती है, तो इसी से वो उसी सिद्धांत को यूज करके सन के अंदर की क्रियाएं देखते हैं। और उसी से पता लगा ये यहाँ पे फोटोस्फीयर है सन का, और ये सन के अंदर का भाग है। ये करीब आधे कोर, मतलब फोटोस्फीयर से कोर की तरफ ऐसे जाते हैं और ये आधा रेडियस अंदर चले गए। और इसमें ये लैटिट्यूड है सन का, 0 degree latitude, 15 degree latitude, 30 degree, 45 degree और 60 डिग्री। और इस एक्सिस पर जो दिखाया ये रोटेशन यहाँ पर रोटेशन को फ्रीक्वेंसी के नोटेशन पर दिया है, पर इसको कहेंगे तो करीब ये जो है ये 24-25 दिन के बीच आसपास है यदि इसको पीरियड में कन्वर्ट करेंगे, और ये करीब 27 हो जाता है, और ये करीब 30 दिन हो जाता है, 30 दिन का रोटेशन पीरियड। तो इसमें पता लगता है कि सन के अंदर जब जाते हैं तो रोटेशन पीरियड जैसे जैसे अंदर जाते हैं वो पहले बढ़ता है, फिर थोड़ा घटता है, फिर से बढ़ता है और फिर घटता है। और ये एक लाइन आ जाती है जो करीब 0.7 सन का रेडियस है, मतलब एक 30% सन के अंदर जाने के बाद एक जगह आती है, वहां पे ये सब तीनों सब जाके ये मिल जाते हैं। और इसके अंदर का जो सन है वो ऐसा माना जाता है कि वो सॉलिड, जैसे हमारी पृथ्वी सॉलिड घूमती है वो सॉलिड की तरह से घूमती है। तो ये बहुत डिफिकल्ट तरह का एनालिसिस है, जिसको मैं भी जानता नहीं है वास्तव में तो, बट इसके बहुत कम अध्ययन हुए, एक दो ही ग्राफ इसके मिलते हैं तो उनमें से एक ही है। अब हम लोग ये जो मैंने बताया था कि 1959 में सितंबर में ही एक बहुत बड़ा इवेंट आया था, बहुत बड़ा सन विस्फोट हुआ था, जिसको कैरिंगटन इवेंट के नाम से जाना जाता है। और कैरिंगटन इसलिए नाम दिया गया कि रिचर्ड कैरिंगटन नाम के साइंटिस्ट थे तब, और उन दिनों फोटोग्राफी वगैरह थी नहीं, तो उन्होंने जो अपने टेलीस्कोप से इसकी ऑब्जर्वेशन लेकर के ये चित्र बनाया था उसका। और इसमें देखिए ये पॉइंट यहाँ लिखा है, बी यहाँ पे लिखा है। उनके डिस्क्रिप्शन उन्होंने बताया कि जब कोई वो नहीं था तो ये इस तरह का था, और जब ये इरप्शन आया जो उन्होंने अपने उसमें देखा, पर उसको रिकॉर्ड तो कर नहीं सकते थे, तो उसमें ये इरप्शन ए और बी पॉइंट से शुरू हुआ। आगे मैं कुछ एक दो चित्र दिखाऊं जहां वो चलता हुआ भी दिखेगा, पर उन दिनों ऐसे थी नहीं। तो ए और बी पॉइंट से शुरू हुआ और सी डी पर आते आते खत्म हो गया, और इस प्रोसेस में उसने करीब 5 मिनट लगाए। नॉर्मली जो सोलर फ्लेयर हम लोग देखते हैं वो कुछ सेकंड की या ज्यादा से ज्यादा आधे मिनट तक की देखी गई है, जो हम लोगों ने रिकॉर्ड करी है, हम लोगों ने कुछ का अध्ययन भी किया है, है ना। तो वो सेकंड्स में और फ्रैक्शन ऑफ ए मिनट तक ही होती है। पर ये फ्लेयर इतनी बड़ी थी कि ये 5 मिनट तक चली, और इसीलिए अर्थ पर बहुत जगह आग लग गई थी और पूरा टेलीग्राफ सिस्टम बंद हो गया था, और लोगों में एक बहुत बड़ा जैसा डर और कंफ्यूजन पैदा हो गया। तो ये सबसे बड़ी सोलर इवेंट है। अब मैं आपको देखो यहाँ पे दिखाता हूँ, ये सन का ही चित्र है, और इसमें जब मूवी देखेंगे आप तो इसमें देखो यहाँ पे ये ऐसा निकलता दिखाई पड़ता है, बट ये फ्यू सेकंड्स में ही खत्म हो जाता है।
तो ये सोलर फ्लेयर कहते हैं। तो सन पे इरप्शन हो रहा है और उससे बहुत एनर्जी और बहुत तरह के, मतलब विभिन्न तरह के एमिशन निकलते हैं, लाइट भी निकलती है। यहाँ पे इसका अब ये कोरोनल मास इजेक्शन भी आजकल मेजर कर सकते, देख सकते हैं। जिसमें क्या करते हैं, ये एक ऐसा जो कोरोनोग्राफ हमारे उसमें भी L1, Aditya L1 में भी है कि इसमें सन का जो फोटोस्फीयर है उसको बीच में से ढक देते हैं, एक स्लेट बाहर का भाग ही केवल दिखता है, जो केवल पहले हम लोग ग्रहण में देख सकते हैं। इसको पृथ्वी से नहीं किया जा सकता, क्योंकि पृथ्वी से करने के लिए हम कोई प्लेट लगा भी दे कि हमें सन नहीं दिखा, अपने हाथ को भी लगा सकते हैं, पर फिर भी हमें कोरोना इसलिए नहीं दिखता कि सन हमारा एटमोस्फेयर में लाइट स्कैटर हो जाती है और वो स्कैटर्ड सिग्नल ही इतना ज्यादा रहता है कि कोरोना उसमें दिखाई नहीं पड़ता। पर एटमोस्फेयर जब यहाँ से अपने एटमोस्फेयर से बाहर चले जाते हैं, जैसे L1 पे चले जाएंगे, तो वहां कोई एटमोस्फेयर नहीं है, वहां स्कैटरिंग लाइट का होता नहीं है। तो यदि सन की जो फोटोस्फेरिक सरफेस है उसके बराबर का हमने एक स्लेट, जैसे यहाँ ये बीच में दिखा ना, ये सन ढका हुआ है, ये और मतलब इसको सन के रेडियस, और ये उससे दुगना या तीन गुना जैसा एक डिस्क लगाया, तो इससे कोरोना को और बाहर वाला भाग देखा जा सकता है। अब अच्छा, ये कई तो सोलर, नहीं इसको मैं स्किप कर देता हूँ। तो इसमें क्या होता है, कुछ जो फ्लेयर्स हैं उनके साथ में कोरोनल मास इजेक्शन होता है। कई बार हम सोलर फ्लेयर इतनी छोटी होती है शायद उसको देख भी नहीं पाते, फिर भी कोरोनल मास इजेक्शन होता है। उसकी एग्जांपल यहाँ पर दिखाई, देखिए ये ऐसा नीचे से एकदम से मटेरियल निकलता, ये इसमें भी देखिए निकलता जा रहा है। तो इस प्रकार से ये सन से बहुत सारा चार्ज पार्टिकल, ये देखिए, तो ये सब निकल जाता है। तो इसको कोरोनल मास इजेक्शन कहते हैं। और हमारा Aditya L1 जब 6 जनवरी को L1 point के नजदीक अपने हेलो ऑर्बिट में पहुंच जाएगा, तो तब हमें वो इस प्रकार का दिखाई पड़ेगा। इसमें जो सन की तरफ देखने वाले चार पेलोड हैं, जिसको रिमोट सेंसिंग कहते हैं, जैसे VLC, suit और ये स्विस और ये स्टेप्स 1, ये जो है ये सन की तरफ देखेंगे। और जो ये पापा, हीलियोस और ये मैग्नेटोमीटर, ये सन के तरफ देखने के इंस्ट्रूमेंट नहीं है, ये उस लोकल रीजन में मेजरमेंट करेंगे। ये मैग्नेटोमीटर तो एक 6 मीटर की लंबी रोड है, उसी पर दो सेंसर यहाँ पे माउंट किए हैं, जिससे मैग्नेटिक फील्ड मेजर होगा। और ये उस समय पे सन का रेडिएशन मेजर करेगा, उससे फ्लो होने वाला प्लाज्मा मेजर करेगा, मैग्नेटिक फील्ड मेजर करेगा, सन के ऊपर भी करेगा और यहाँ L1 point पे भी करेगा। इसकी डायनेमिक्स, हीटिंग मैकेनिज्म, चूंकि कोरोना बाहर का बहुत गर्म होता है, फोटोस्फीयर ठंडा रहता है, तो तुलना में गर्म तो है, वो 6000 रहता है और यहाँ एक के ऊपर 6 जीरो लगा दे, कोरोना उतना ज्यादा टेम्परेचर तो हो जाता है। CMEs का और सोलर फ्लेयर जो मैंने कुछ एग्जाम्पल दिखाए उनका अध्ययन करेगा और साथ साथ ये भी समझाने का प्रयास करेगा कि सोलर विंड जो कभी 300 किलोमीटर होती है, कभी 500 होती है, कभी 1000 किलोमीटर पर सेकंड की गति होती है, तो वो कैसे आती है। और इनफैक्ट मैं चूंकि समय की सीमा थी तो मैं बहुत सारी चीजें, तो इसके जो प्रभाव है, जो हमारे वातावरण पे इसके प्रभाव पड़ते हैं, तो उसमें एक प्रभाव तो अच्छा है, जो हमारी पृथ्वी का जो उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव है, उन ध्रुवीय क्षेत्रों में अरोरा नाम का एक बड़ा सुंदर दृश्य होता है, जिसको जब पहले लोगों ने देखा था तो बोलते थे कि लाइट डांस कर रही है अपने आप। तो वो जो लाइट का डांस है, वो जो अरोरा है, और बहुत अलग अलग तरह का, वो येलो भी होता है, ग्रीन भी होता है, रेड भी होता है, उसके कलर बदलते हैं, पोजीशन बदलती है, तो ऐसा लगता है प्राकृतिक डांस आप देख रहे हैं। तो वो सूरज से आने वाले जो हाई एनर्जी चार्ज पार्टिकल है, इनमें से ज्यादातर तो वो तो हमारा जो अर्थ का मैग्नेटिक फील्ड है ये हटा देता है, बाहर को भेज देता है। परंतु इसका जो मैंने बताया ना, कुछ मैग्नेटिक फील्ड को तोड़ करके पीछे भेज देता है, तो जो ऐसा तोड़ करके पीछे भेजा तो इसका एक जो नॉर्थ पोल और साउथ पोल के पास में एक रीजन होता है जहां थोड़ा ओपनिंग रहता है, तो सन के वो एनर्जेटिक पार्टिकल वहां से घुस जाते हैं और वहां से घुस करके पोलर रीजन का जो आप वायुमंडल है वहां की गैसेस है वो एक्साइट करते हैं, और जब वो गैस डी एक्साइट होती है तो वो अलग अलग तरह के कलर की लाइट पैदा करते हैं, जिसको हम अरोरा कहते हैं। और दूसरा, जब ये जो चार्ज पार्टिकल फैलता पर इनफाइनाइट तो फैल नहीं सकता, तो जो यहाँ से टूट के गई थी उनका फिर से रिकनेक्शन हो जाता है, फिर से वो जुड़ जाती हैं, और वहां जब ये जुड़ती हैं तो तब भी ये एनर्जेटिक चार्ज पार्टिकल ट्रैप हो जाते हैं और ये फिर वापस पृथ्वी की तरफ ट्रेवल करने लगते हैं और फिर एटमॉस्फेयर में आके इंटरेक्ट करते हैं, उससे भी अरोरा पैदा होता है। एक तो वो तो अच्छा प्रभाव है। दूसरा जो प्रभाव है वो अर्थ के जो मैग्नेटिक फील्ड है उसमें बहुत बड़ा डिस्टर्बेंस पैदा कर देता है, तो हमारा चुंबकीय क्षेत्र अस्त व्यस्त हो जाता है बिल्कुल। तो इसी से कई वो ट्रांसफार्मर जो बड़े जो इनमें चूंकि मैग्नेटिक फील्ड अर्थ का जो जो नॉर्मल रहता है वो सडनली चेंज होगा, तो जो हमारे अर्थ में सिस्टम है उन सब पे उसका प्रभाव पड़ेगा। और दूसरा प्रभाव ये होता है कि जो सन से आने वाली एक्सरेज है, स्पेशली हार्ड एक्सरेज बहुत मात्रा में आ जाती है, वो जो हमारा जो एटमॉस्फेयर है इसके करीब 60 से 100 किलोमीटर के ऊपर वाले भाग को डी रीजन बोलते हैं, आयनोस्फीयर का डी रीजन, DEF, ऐसे तीन चार रीजन है ये। F के दो भी हो जाते हैं, कभी F1 और कभी F2। तो इसमें जो डी रीजन है उसकी प्राय तो डेंसिटी बहुत कम रहती है, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी, पर जब ये सन पे कोई बड़ी फ्लेयर आती है तो वो एकदम से डेंसिटी बहुत ज्यादा हो जाती है। तो उस टाइम पे जो हम ये रेडियो ट्रांसमिशन के लिए, जैसे रेडियो सिग्नल जाता है एक जगह से दूसरी जगह, रेडियो प्रोग्राम हम देखते हैं, तो ये सबको एब्जॉर्ब कर लेता है, कोई भी सिग्नल ऊपर जाता ही नहीं। तो ऊपर नॉर्मली तो रिफ्लेक्ट होता है ई और एफ लेयर से, वो ई एफ लेयर तक जाता ही नहीं, उसके पहले सारा एब्जॉर्ब हो जाता है और एक वो रेडियो ब्लैकआउट जैसा उत्पन्न कर देता है। तो वो बहुत बुरा प्रभाव है जो हमें देखने को मिलता है। आजकल का जैसे ये जीपीएस सिस्टम है, इसमें भी जो आयनोस्फेरिक डिले है उनमें सडनली परिवर्तन होता है। हालांकि अभी तो जो हमारा नाविक सिस्टम जो अभी बनाया उसमें तो वो मेजर भी करता है और मेजर करके फिर करेक्शन लगाता है, केवल मॉडल से निकल। जीपीएस में जो है वो एक मॉडल है क्लोबुशार का, एक बड़े साइंटिस्ट थे जो इनके साथ मुझे भी काम करने का सौभाग्य मिला था। वो अहमदाबाद में हमारी संस्था में आए थे, 3 महीने रहे थे और मैंने उनसे बहुत कुछ सीखा था। तो उन्होंने एक बड़ा पूरा मॉडल बनाया था आयनोस्फीयर का, और उसी से जीपीएस में ये डिले का करेक्शन होता है कि कितना डिले एक्सपेक्टेड है, और उसी से ये पोजीशन बताते हैं। हमारे नाविक में इसका एक और ऊपर वाला मॉडल बनाया है जिसमें वो इंसिटू मेजर मॉडल तो है ही, पर साथ में वो करेक्ट भी करता है। तो इसमें शायद जो इस तरह की फ्लेयर वर्ग आएंगे उनका प्रभाव थोड़ा कम पड़े, ऐसा संभव है। I think मैंने समय शायद ले लिया एक घंटा तो, और मैं यहीं पे आप सबको पहले तो धन्यवाद देता हूँ कि आप सबने मुझे बहुत शांति से सुना, और शायद मेरा बोला हुआ कुछ आपको ठीक लगा हो तो उस पर आप कमेंट कर सकते हैं, और यदि कुछ प्रश्न है तो वो मेरे से पूछ सकते हैं। धन्यवाद। मैं पोखरना जी, मैं इसको अनशेयर कर दूं?
हाँ साहब, बिल्कुल।
तो मैं इसको अनशेयर कर दूं ताकि सब लोग आप मुझे भी दिखाएंगे और आप लोग।
बहुत बहुत धन्यवाद वत्स।